कोलंबिया के रहने वाले डिडियार मुम्तावों को लोग इंसानी कच्छुआ कहा करते थे क्यूंकि ये बच्चा एक शैल लाइक बर्थ मार्क के साथ पैदा हुआ था स्कूल में दूसरे बच्चे मुम्तावों से दूस्ती करने से डरते थे और उसके गाउं के लोग मानते थे कि ये बच्चा श्रापित है जिसके कारण मुम्तावों ने स्कूल जाना छोड़ दिया लेकिन इस स्टोरी की हैपी एंडिंग तब हुई जब इस बच्चे की दुखत दास्ता एक ब्रिटिश टीवी चैनल पर दिखाई गई जिसे देखकर लोगों ने मुम्तावों के इलाज के लिए डोनीशन दिया और विदेशी डॉक्टर्स ने सफलता पूर्वक मुम्तावों का ये शैल हटा दिया मनार मेजेट एक अजिप्शियन लड़की है जो के पनी मा के गर्भाशे से एक जुडवां बहन के साथ इस दुनिया में आई लेकिन उसकी ये जुडवां बहन उसके सर के साथ जुड़ी हुई पैला हुई जिसके शरीर में सिर्फ और सिर्फ उसका उपरी हिस्सा था यानि की इन जुडवां के नीचे का शरीर गायब था इस दूसरे सर पर नाख आँख और मुह थे जो हसने और पल के जपकाने जैसे हरकतें कर पा रहा था ऐसे में उसके पैरेंट्स ने इस दूसरे सर को अपनी बेटी के शेरीर से अलग करवाने का फैसला किया जिसमें डॉक्टर्स को सफलता भी हासिल हुई पर इस कहानी में दुखद बात ये रही कि कुछे दिनों बाद मनार के दमाग में एक इंफेक्शन हुआ और उसकी मृत्य हो गई यूगांडा के ये बच्चा एलिफेंटियेसिस नामक एक असामान्य बीमारी से ग्रेसित है इस बीमारी में मनिश्य के पाउं किसी हाथी के तरह विशालकाय हो जाते है इस बच्चे के माता पिता को इस बीमारी का तभी पता चल गया था जब वो महज 18 महीने का था लेकिन परिवार के आर्थिक स्तिती कमजोर होने के चलते वो अपने बच्चे को मेडिकल सुविधाई नहीं दिलवा पाए इस बीमारी की वज़े से ये बच्चा एक साधारन जिन्दगी नहीं चीपा रहा और उसका परिवार अब युगांडा सरकार से उम्मीदें लगाए हुए है आट साल का ये बच्चा चाइना के गाउं में फिश बॉय के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसकी चमडी किसी मचली की स्किन के तरह दिखाई देती है दरसल ये बच्चा एक रेर स्किन डिसार्डर से जूच रहा है जिससे एकैथियोसिस कहा जाता है शोद करताओं की माने तो ये दर्दनाग बीमारी हर पांच हजार में से एक बच्चे को पाई जाती है जिसके लक्षन जन्म के समय दिखाई नहीं देते इस बीमारी से ग्रसित बच्चे की चमडी से पसीना बाहर नहीं आ पाता जिससे इन्हें बेहत ज्यादा गर्मी लगती है ये बीमारी दर्दनाग भी है और फिलहाल लाईलाज भी जिसके चलते चाइना के इस बच्चे को डॉक्टर्स की देखरीख में ही रखा गया है दोस्तों ऐसे ही दिल्चस्प वीडियो रोज देखने के लिए इस वीडियो को लाईक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करें धन्यवाद